करिट पेंट सेंडर में करते हैं तो क्योंके का चाहिए मैं में करते हैं जलिब हम जार वे सेंडर में जिक हार बना से बतीट उन्ह passy Emin को इसा नहीं हा finans. तर्फे उन्हा ओस्टा स्करूब . ये ये शादी का समार है, लिवन का समार है, समझ नहीं आरहा है सर, what do you think? Good evening ladies and gentlemen, thank you all for coming. So, पेले तो ये लुखा चुपी, hide and seek, अपने spouse or wife के साथ खेलने के लिए नहीं है, वो मैं बिल्कुल suggest नहीं करूंगा, ना मैं उसको advocate करूंगा, लेकिन हमारे यहां हर चीज होती है, it's all about loving your family, तो हर चीज फैमली के साथ होती है, और हमारे यहां फैमली इतनी connected है, कि वो हमेशा जानना चाहती है, मैं जॉइंट फैमली से हो, कि मैं क्या कर रहा हूँ, किदर हूँ, खाना क्या काया, क्या किया, तो अगर इन यह फैमली से कुछ चुपाया जाए तो वो प्रोब्लम क्रेट कर सकता है, तो यह तो नौजवानों ने एक बहुत बड़ी ग We all loved it. A reaction mila here. Lekin, मुझे एक चीज़ बताय, you know, there's this compliment I would love to give to you and, of course, your entire team. Content-driven cinema. People talk about it but you've actually proved that content-driven cinema क्या होता? And you the focus, do you think, has shifted now to more relatable stories, जो कि हम ने देखा है, हिंग हं पहुत बहुत रले एदेबल हो गया है? Actually, last year has been the year सिर्फ हम नहीं अगर आप राजी देखें, इस्तिरी देखें बताय हो देखें, अंदादुन देखें So, actually.. ...Badlapur हो यह Hindi medium हो स्तिरी The audience and the press ने पर पढ़ाया So, I just hope ... यह भी उनकी उतनी बन सगे So, I feel यह अभी नहीं अभी हम डिस्कस करने की जुरूथ नहीं है यह पॉइंट समझ चुकिए, प्रेस ने उसको शुरू से सपोर्ट किया, कि अगर अच्छी पिछर बनाओगे, कुछ नया दोगे तो लोग आएंगे थेटर में भर के आएंगे, वरी तो रिसेंट्ली आएंगे, अभी बात होती है, और आम शुर यह पर बहुत सारे क्वेस्चन उससे रिलेट भी आएंगे, कि मीडिया मुंबई से ही नहीं, बहुत अलग अलग शेहरों से, चोटे-चोटे कई सारे शेहरों से हमने आप बुलाई है, और वो अपने दिल की बात आपसे करना चाहती है, प यह पूछना था कि डेटिंग तो आती है, मुझे, बहुत अच्छे से आती है, सबको माल में, आजकल बहुत जादा ही आती है, इसको, नहीं सर, मामला कुछ और है, अभी डेटिंग के आगे जाना है, अभी क्या है शादी करनी है, तो आपने अपनी शादी कैसे करवाई? हाँ, जोड रहा हूँ, सब जोड रहा हूँ, कुछ हो नहीं रहा है, इनकी हो नहीं है, अच्छा, मैं रश्मी हूँ, हाला कि मैं एक इंटर्न हूँ, लेकिन एक क्वेस्टन में भी पूछना चाहूँ की, आप बेट की कौन से साइट पर सोना पसंद करते हैं, और शादी क आपको कोई भी साइट नहीं मिलती है, अगर आपको थोड़ी सी जगा मिल जाए तो आपको खुछ रहना चाहिए, आपको थोड़ी सी जगा तो काफी नहीं पड़ती है, यूशली, आप बहुत बड़ा क्वेस्टन है, लेकिन तुम लोग ना बहुत जादा मैथड होगे ह बहुत ही अच्छी है, होपफुली पिच्चर में इससे बेटर होगी, लेकिन आप लोग आजाओ भी तर, तो कैसा लगा आपको ट्रेलर, यह बताएए, पहले तो बहुत अच्छा लगा, हम तो एगदम फ्लोड होगे है, हम अपनी फिम की खुदी तारीफ करनी पड़ती ह हुझत है, हम एड़नी ekरेशर गड़ करह buenas, थोडा रेक्श स्थार में और हिए, जहां है और हम तो नाइस के पर अच्छी फेहरा है, है यह तक्छी होगे ही, लगए, जो तर, बसक्छीय का है थीजिए कॉश्ये कुज हो करहे है लिकिन, इसस्था कि रहे पार प्तुर में कोई भी जिस पे आपको जादा लास्ट सीन वोबाइल का डाटा कटम हो गया है कौन सा वाला पेरे वाला नाडे वाला फेरा लेकिन हमारे पार जियो स्टूडियो तो हमारा डेटा कभी नही कटम होगा सर वट अ प्लग इन सर सर यह था कमाल इस ट्रेलर में आप लोगों को बहुत सारे फ्लेवर्स देखने को मिले इस ट्रेलर में आप लोगों को बौत क्या वट अपन पुरे फलों का बगान था अच्छा लगा आपको स्टॉबरीज बरीज दिस पान मसाला भी था आप बड़े थेसी हो अच्छा आपको अच्छा आपको यह बताया नहीं मतलब हाज जोडने बात कर लिए आपको यह बताना पड़ेगा कि कैसे करें हम शादी लुका चूपी बहुत होगी सर मुझे लगता है तू काफी वेल कर रहा है इस डिपार्टमें ना तो अच्छा स्ट्रेस नहीं है तू जिस बस डिचाइब कर लिए गारा है मुझे अच्छा उनला जाए खा किसको जल्दी भी नहीं है मुझे भी ऐसा लग रहा है आईये आये यह आईये सर क्या पूछ रही है यह लड़का बात घुमा रहा इधर उदर मुद्दे की बाती है सादी वादी की बात पूछ रहा है यह लिविंग रिलेस्टन के बारे में जानना है आपका क्या ख्याल है वो बताईए क्योंकि मैं भी कुणा रहा हूँ मुझे तो बिलकुल मैंको लगता है अगर लिविं भी करना पड़े को जोसे मरी मम्मी एंट्री का रही है तो सब परिवारी करना पड़ेगा ना लिविं रिलेशन्शिप की बात कियो और वाइफ आ गई है साथ मां तो क्या शादी के बाद लिविं कैसा है अब ने कभी क्या मतलब था को मने नहीं है सामने सामने गलत सवाल इसके लिए हमें बुलाना चीह हमारे कैप्टन ओफ आर शिप इंसे काम और कंपोज डिरेक्टर ने आज तक मैड़ों में पिचर नी बनाई है और इतने इतने काम और कंपोज जब हमारा काम खतम हो जाता था तो एक एक पूड के बाद आप खाल या जाओ आजाओ आजाओ ओड़ों में लख्ष्मान उत्ते कर तो तो राज आपका पावर्फुल गंचा किदर है जो आप पूरी पिक्टर में भेंड रहेते हैं थांक यॉ सो मुच थांक यू सो मुच पर कमिंगे वां थर्स्डश्डए भी नम्रिता तो बताइए निया आपकी लाइफ में असा हुगा है क्या मैं कुछादिशिदा और मेरे दो बच्छे भी है शायद वाग नहीं है बट मैं लिविन पर बिलीव करता हूं मैं क्या सुचता हूं मैं तो बहुत कुछ सुचता हूं लेकिन मेरे पड़ोसे तो फ़रक नहीं पड़ता मैं क्या सूचता हूं सर मेरे बिल्डिंग में रहते हैं हम लोग इंफ लिविंग में रहते हैं क्या हुआ कहानी सुनानी थी तो इननों ने फोन किया कि मैं आ जाहूं क्या मैं बोला हां कितने समय लगेंगे आपको तो बोले पांच मिनट तो मैं बोला आप मेरी बिल्डिंग के नीचे आगे कॉल कर रहे हैं क्या तो बोले ना मैं 16 फ्लोर पे हूं मैं आत्मे फ्लोर पे तो मैं खुछ शादिशिदा हूं पारिवारी जॉइंट फैमिल में रहता हू बढ़ मेरा बलीव लिवें में नहीं है बत मैरा बलीव रहाण कर चनर जुनों ने काहनी लेखे उन्क काहनी में था रहा हू पुछ और ने बहुत्व है इसमिलिटे से अक्युमिलेट किया है, फैमली के साथ लिवेन करें करें रोहन का अवान का परस्माल इसमिलेंज और राष्मान और अभी टोंगे क्याक्यां गृहन कि दौहरो आप्स भी तो अग्धोर से रेलेट करते हैं और अचालों आपको एसाहरें प्रश्मी इनके इनन हमने कहानी पर बिलीव करके खुबसरोतियों बनाई है यह था थैंक क्या बाता है लेकर साब आपसे भी जानना चाहेंगे आपसे परस्नल एक्सपीरियंस के उपर है हो डिखकल इस जोइन फैमिली में कुची कुची करना था रणी कुद के एक्सपीरियंस से आया एक है यह थोड़ा बहुत है क्या था मैं एक प्रफ्र बता नहीं है बी पता चल जाए गा एक लड़की को डेट कर रहा था तो इसमें बोला था कि हम लोग साथ में रहते हैं तो क्या सोचेगी तो यह था था बाद में ब्रेक अफ हो गया लिकानी मिल गई तो फिर कानी मिल गई बाकी सब लोग मिल गए और यह दिन आ गया बट ऐसी कुछ परस्टाल एक्सप्रेंस से कहानी या करिदार मिलता है तो वो कोशिश की है तो अब देखते है तो अब तेक्या जासे जाल था कुछ निकल गया ब्रेक अफ हो फिर फाईली यहाँ यह पे वीड टेक अब रेक अफिक फोटो प्रेक अब धिस अमेजिं कास्ते प्रू यहाँ पर उसके बार मिडिया क्यू एन राइब बोट यू गाइज गाइज अवावी इन पास्त हो इस तो में पीपल I think it is very difficult to do comedy in general because किसी को भी हसाना सबसे जाद मुश्किल होता है और अगर आप अगर आप हसा सकते हैं that's the best emotion but हमारी जो फिल्म है वो काफी situational है तो ऐसा नही है कि हम जबरदस्ती जोक क्रैकर रहे है हम situation के हिसाब से आपको हसाने की कोशिश कर रहे है तो हम actually react कर रहे हैं काफ मुझे पूरी फिल्म हमने 45ड में अर्मुपिल्म हमने45 00.000.35 मेरी आपको है ये नियुक्श्मन सवर सबस्क्रा सब प्भी होता है and you'll feel that, hopefully. And if the comedy didn't work, it's a tragedy for the producer. Dinesh ji, my question is... Yes, sir. In the beginning of the production house, we have seen a lot of different subjects. And we don't talk about comedy. You have made a very beautiful movie on the surrogate mother, which we had heard about a very beautiful film. which we had heard about it. So, do these experiments, do you ever develop such experiments? If we have made such successful films, if we have made such a serious film, then it will work, or it will not work? What will it be? What do you say? If you don't get scared, then you won't get fun. So, I feel that the current audience trend should only be new for the sake. You know, there's a new emerging India. who want stories from their country. And surrogacy, like you mentioned, is a very, very sensitive issue. But, our take on that, like we brought a comedy with horror, then the film will be entertaining. So, it will make you laugh and cry. So, the idea is that, you try new things, but you must entertain. I mean, you don't have to speak in the picture. That's the overall intention. I've got a question. As I said, That, the content is king, you think that, so, you can find out what your work is made. I'm a great work. I'm a great work. I've got two hands. I've got two hands. No, no. But, you've got a lot of scope to get a good job. कि अभी ज़रूरत पढ़ने लगी है बहुत ज्यादा तो सिर्थ मेरे लिए नहीं जो भी अच्छे अभिनेता है उन सबके लिए अच्छा मुखा है अच्छा उसर है नौट सिर्फ एक्टर स्टोरी टेलर जैसे रोहन ने कहानी लिखी या लक्षमाज था सिनेमटोग्राफर एक नहीं कहानी लेकर कहने आ गए तो अभि जिस किसम कि भायार हवा चल रही है तो सबके लिए समान मौके है जो बहुतर श्टोरी टेलर हैं लिखक हैं सबके लिए अग्टर हैं सबके लिए अइस अज़ बिख्टरपके निस्ट इना अरग नेकर्ट कर लिए वंद भी आगे टूकर्ट मुर्ट जिस्या भी में तो उसे पर दो मराती फिल्मे भी की जागे, तो अपट शब बहुत बहुत और प्याजिकोटन रुट कर देनी है टो एक रधिकछ रेखिए फ्टेजिए लागए बोल नवा रेखिए औरी प्रोड विल्मेकर लाकर दीनिश्ष विल्मेकर एधिए अभून पर एकना दॉट का पाला, आटको किछ नियुआ कंव इसा इस तरए चाहिता है, तोड़ा तेकन का चाहिता नहीं है सबंटीटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेर अवेड इसफ़ों sore 50 की डिपरर्छ टिप ररख वो कभी कभी होता था कभी कि आप सीट पे बेचते हो और अपना दोस्त गाड़ी अचानेक सब बेग मारता है तो आपके पर आगे जाते है ऐसा होता था लेकिन मैंने चुन्ट्रोल किया हर बार है ना मिलिन I have done one my first Marathi film त Finnish मारती तपाल, I have done direction as well as cinematography but this film had big canvas our wealth or Mathura में shoot in yodo film on 12-3 actors एं SAPK erstmal laius 2 और मार्टी ऐसे अपने करेकिन करेंड़के रहे इंस व्स्ताद एंपड़ड़वाद्य तो उन्केशफ आपने अपने ऊपने तो क्योंकि आप जितने अच्छे पर्फॉर्मर के साथ काम करते हो ना बहुत डर भी होता है कि आपके स्टोरी कही मोड लेके कही गुजरना जाये तो ओ भी होता था तो इस ताम अपुपसली मतलब मैंने सोच कही किया कि ये फिल्मे शूट मही करूंगा I will only concentrate on my story telling You, Karthik, Karthik Krithi you know for all actors we see like everybody tries out different spaces today and for versatility but there's always one space that an actor is associated with or they get maximum praise for you have done a Bareli Ki Barfi which worked wonderfully well and you have been working in films like that you know happy films like you said and you have presented so many films in that space do you think this is your comfort zone and somehow three of you coming together this is the best that could have happened to the film because three of you have individual things that come in the space I think coincidentally we are coming from those kind of films that are as you said happy films he obviously as a producer makes different kinds of films and my last was Bareli his last was Sonu but I don't think I want to get comfortable in one space like I think that's not what I'm looking at although coincidentally my next two films are also happy films Arjun Patiala and Houseful which are also they're in the comedy zone but yeah I think it's more about how I connect to the script and how instinctively I like the story so I actually think like Janta that I think that's how I would want to follow it Karthik and Kriti sorry yeah do you think you can bring something into the film because you've already been part of the film I feel comedy is the most difficult thing to do for me also So for me also I feel like the most difficult thing for people is to laugh I feel good when people laugh I mean I mean if people laugh in this work for people laugh in the job and hear them but whether I have thriller or like an anti-hero क्योंकि वो रागे चाहूंगा कुछ पालाई हटके क्योंकि वो मुझे बहुत जाहिए यह यहा ते आँ है, मैं को अंधधा दुन जैसे इस वाईती है, बहुत अच्छी लगी ती फिल्म तो मेरा ध्यान उस तरफ भी है, मैं और कुछ भी करना चाहूँगा अभी, इस से कॉमेडी से अलग, हाला कि मेरेको कॉमेडी फिल्म्स बहुत जादा ओफर होती है, बिकरस प्यार का पंचनामा, टू, सोनु के टीडू की स्वीटी, कॉमेडी फिल्म्स में काम करना मुझे बहुत परसंद है, लेकिन थोड़ा सा जादा मुझे सीरिस फिल्मों में काम करने का भी अभी शॉक है, तो मैं पूरा करूँगा अगे. कार्तिक, कृतिक, पंकर जी, आपसे सवाल है मेरा, कि हमने ट्रेलर देखा वो तो बहुत बड़िया था, पहले यह बताये है, रियल लाइफ में कभी ऐसा हुआ था, कि आप जब टीनेज में थे तो आपको कोई क्राश होगा, कोई गर्ल्फरेंड होगी, और उसे उसमें प पापा यहीं बेठे हैं, बहुत अच्छा सवाल पूचा तुम्में, यहां, सबसे जादे पापा गीगल कर रहे हैं, पता हैं क्यों, पापा बहुत लिव इन रिलेशन्शिप की, नई, तो बी होनेस्ट में मम्मी को बहुत चीज़े पता हैं मेरी परस्नल लाइफ की, और गोरा, ऑर बहुत आवलों, जोग इन रिलेशन्शिप में होता हूं तो यहां पूं नेए अजा इसे पापाई संहा नेक्तित अग्रक। के बीच में तो वो थोड़ा सा एक हमेशा रहा है लिव इन कभी मामला आया नहीं है एक्स्प्लोर करना चाहूंगा मेरी आप अपने दिया अपने कोशिश कर रही हूं है अला कि लेकिन जब भी मेरा कोई क्राश रहा है या मैंने में कॉलेज में या स्कूल में जिसे किसी लड़के से बात कर रही हूं और वो बाजू में खड़िया और उनको पता चल जाएगा कुछ गड़ बढ़े हाँ तो या मैं परेंट्स दो गड़के कौन है क्या है तो वो धीरे थीरे मैं थोड़ा स्थोरा करके बता देती हूं पर यूजली उनको थोड़ा बाद में पता चलता है मेरा एक किस्सा है चोटा सा कि जब जो मेरी अभी पत्नी है उन्हीं से मेरा प्यार सुरू हुआ था कुछ बीच साल पहले तो मैं गाउं गया गया तो एक साल के गैब में चुट्टियों मैं गाउं गया तो मेरी माने पूछा कि तुम्हारा किसी लड़की से कुछ चालू ह मैं थाइल, बिलकुल द्यार की तुम्हार कि रख्वावा थाया अ, मैं मुछा करू इसको कैसे बता है हम कभी बता आये न जाने रख्या तुम्हारा बता थाया मुझे अ न कारि लिवस्तुम्हेरा पेल्या कह एं perspective कि नबता दे है तो ओक्र मेरे मां के लिश अपने हुआ ह आपके लेफ्ट में यहां आरून सवाल यह है कि अप लोग इतने पॉपुलर हो चुके आप सभी की फिल्में लोग बहुती लाइक करते हैं आप सभी जहां भी जाते हैं आप सभी जाते हैं वोग जाती हैं वोग नोट शाद कना माईज सब्सक्या हरु क्या है? पहुक्त पूंक जैmos services के लिवे जाते हैं फैसले हैं जाता है फैसले तक लिख लोग मुक्षि पूपलर मीजिक अपने हैं अरुन के दिवाग में शादी ही चल रही है तब अभी यहां बैठके गए तो तो तुम जादा शादी शादी वाला उतावले हो रहे हो रहे हो कृती आपका क्या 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 है शादी के बारे में अरुन पूछना चाहते है में अफकोस बलीव इन मारेज और वूट वाला इसम पूइंड बारे मेरे बारे में बोल रही है की चाहिए नौट अर एक सवाल ही है की रिसेंटली हमने देखा बहुर सारी शादिया हुई चाहे मां विराट की बात करो अनुष्का एंड बोल दिया हमने अमने अश्में हाँ कौनसी अच्छी जोडी लगती आपको सबसे फेवरिट जोडी को ओने अभी फिलाल तो कार्थे को मैं ढराधिक, अन्यार लेफ टारिटिंग मैं मतलब मुझे काम मिल रहा है अच्छा काम मिल रहा है तो फियर तो नहीं हूँ प्यर्लेस ही हाँ करते जा रहा हूँ तो जो म कर्टिक पर रहा है कर रहा हूँ कर रहा हु कार्टिक तो धूर्प इसके एक थालीट डिटालेक था। और वो डायलेक के लिए हमारे टीचर थे पंकच जी जिनका नाम है और नोट पंकच थे पाथी जी बड़ इस पेसिफिकली मत्हुरा में यह बेस्ट है फिल्म तो उसके लिए कुछ छोटी-छोटी नुएंस थे वहां पे लिए जी से राधे राधे का करे हो तो वह थोड़ा सा डायलेक पे काम किया गया था अफकॉस मेरे लिए बहुत नया था है क्यूंकि मैं जाए अफकॉस में बहुत है बहुत ही फुर्ण एक पर देली का लड़का यह से पांचनामा में देखा होगा तो यह मेरे लिए एक नया था बहुत ही फुन एक्स्पिरिंस रहा है I think this is my most the sweetest character I think जो बिल्कुल भी दिमाग से थोड़ा भी street smart type नहीं है and so I'm really happy and of course में को गॉलियर में शूट करने का मुका मिला तो बड़े शहर में जैसे मैं रहता हूं लेकिन मैं हूँ छोटे शहर से मैं गॉलियर से हूँ जहां पर मेरे लिए back to square one हो गया कि मैं जहां से आया हूं वहीं पर मुझे शूट करने का मौका मेरी फिल्म का तो मेरे लिए वो लाइफ देखी हुई है बच्पन से तो यह तो में को 7-8 साल यहां पर हो हैं बडे शहर में उससे पूरी लाइफ पहले मेरे एक चोटे से शहर मेरे रही है कि गॉलियर है we'll take one last question or Karthik on your left Je on my left sorry Karthik, you know your last film was a huge success for you and post that I think you know a lot of us from the media you know वो बावंडरी में इसले हैं कि कोई डाइ बाइख भी वाँजी थीडिए है. but there was this time that you just had a kind of a boundary as sense, so why वो बाउंडरी मैंने इसले भी की थी कि कई बार इतनी जादा नूस आरी थी कि मेरे को लग रहा था कि बाउंडरी कुछ तो रखू उसके लिए मैं कम करता था लेकिन फिर भी मेरा बहुत जादा मतलब जितना मेरे को लगता है उसे जादा नूस आरी थी so that's the reason कि मैं थोड़ा सा क्लोजर में चला गया था कि मैं इतना नहीं मिल रहा था having said that still मतलब मैं मेडिया से जब भी इंट्रैक करता हूं आपने देखा है जैसे मैं करता हूं जो मैं पहले इंट्रैक करता था वैसे ही अभी भी करता हूं not that life has completely changed यह में इतना बड़ा कुछ ऐसा कुछ हो गया हर Friday change होती है and thankfully मेरे मम्मी पापा मेरे को आज भी डाटते हैं चिलाते हैं आर भी देते हैं कि अगला Friday बता देगा भाई रुक जा वो चीज मेरे दिमाग में कभी नहीं आने वाली कि उस सेंस में कि इस वजर से मैं लोगों से दूर रहूंगा यार मैं बन गया हूं तो वो आला जोन मेरा नहीं है Dinesh, I have a question for you. Dinesh, I have a question for you. You are someone who always talks about content and someone who's given a lot of importance to you the content films that you make and obviously you're here because of the films that you've made so when it comes to it there's always a discussion while the actors the directors and the producers in terms of remuneration do get their credit but writers somewhere are always been left behind there was obviously a controversy between you and your good friends Raj and DK that also happened in terms of due credit in terms of remuneration or something else what do you feel isn't it high time because the writers are in the end the start of it if they don't give you the content how so what I believe is that I have worked with a lot of writers and there's Rohan here there is there are six other films that are being made and I actually believe that writers define films so I honestly believe and I am quite confident that Maddox is one of the highest payers to actors or to writers and that's something I believe in I believe without writers there will be I feel the writers as important as a director obviously the matter that you're discussing sometimes when there's a huge success there are misunderstandings and there are people who come in and sort it out but 95% of the time in 14 films that I've made there's never been a situation where I've had any hassle with anybody so sometimes it happens and I also believe when time passes the truth always comes out so I would rather not talk about the matter but let time say what was the fact yeah thank you so much and where you have to understand that you have to understand what flavor of this picture you have to take this picture for Luká Chippee ladies and gentlemen thank you so much Thank you झाल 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 झाल